Hello friends, welcome back to the channel. मैं Sandeep Kumar Soni आपका इस इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत करता हूं। आज बात करूंगा generic medical store के ग्रोथ के बारे में। जी हां फ्रेंड, ओनली जो ट्रिक मैं बता रहा हूं जेनरिक के ऊपर इफेक्टिव होगा। बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स ऐसे हैं जो जन औषधि केंद्र रन कर रहे होंगे या फिर खुद का फ्रेंचाइजी लेके रिटेल चेन फार्मेसी में आप जेनरिक मेडिसिन सेल कर रहे होंगे, या फिर आपने खुद का इंडिपेंडेंट रिटेल चेन या फिर खुद का जो है इंडिपेंडेंट Medical Store खोला होगा जेनरिक मेडिसिन का, राइट। तो उसको ग्रो कैसे करें, कौन कौन सी ऐसी एक्टिविटीज है जो हम अपने Medical Store पे कर सकते हैं जिससे सेल बूस्ट हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जेनरिक मेडिसिन की। Friend, as you know that India के अंदर ना अभी जेनरिक मेडिसिन का अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा कमी है। तो सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी यही हो जाती है कि अगर आप Medical Store रन कर रहे हैं जेनरिक मेडिकल का, जेनरिक मेडिसिन का, उस केस के अंदर आपको अवेयरनेस इंक्रीज करना पड़ेगा। तो अवेयरनेस इंक्रीज करने के लिए आप क्या-क्या एक्टिविटीज कर सकते हैं। देखो, अवेयरनेस बहुत तरीके से इंक्रीज किया जा सकता है। एक तो अपने आप Medical Store पर कोई डॉक्टर बैठा सकते हैं, वो थोड़ा सा एजुकेट करेगा, वहां इकोनॉमिकल प्रोडक्ट मिलेगा। दूसरा, अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं सोशल मीडिया के थ्रू। आप अगर Medical Store रन कर रहे हैं तो आपको यूट्यूब चैनल ओपन करना चाहिए, आपको फेसबुक आपका हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, आपके फेसबुक सॉरी व्हाट्सएप हो गया, व्हाट्सएप पे जो स्टोरी लगाने का पेज होता है वहां पे जाके बहुत सारा अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं, अवेयरनेस पोस्टर क्रिएट कर सकते हैं, अवेयरनेस वीडियोस क्रिएट कर सकते हैं। अब अभी अवेयरनेस वीडियोस कैसे क्रिएट करेंगे, तो देखो जेनरिक के बारे में ना लोगों को पता नहीं है, तो आप कंपैरिजन करके दिखाइए। अगर आपको पेट में दर्द हो रहा है तो ये वाली दवा एथिकल में इतने का आता है, हमारे यहाँ आपको इतने का ही मिल जाएगा। आपको डायबिटीज की दवा आती है, आपको शुगर की दवा आती है, आपको इसकी दवा आती है, आपको उसको सब दवा को ऐसे धीरे धीरे आप कंपेरिजन करके दिखाइए। इससे क्या होगा ना, लोगों को पता चलेगा हाँ यार जेनरिक जो है ना वो सस्ता है, इकोनॉमिकल है, तो हम कम पैसे में ट्रीटमेंट पा सकते हैं। इसके अलावा फोकस करिए उन मेडिसिन को हाईलाइट करने का जो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली हैं या मंथ का काफ़ी हैवी बर्डन पड़ता है फैमिलीज के ऊपर, उसके लिए अब अवेयरनेस क्रिएट करिए। अब ये अवेयरनेस से होगा क्या, देखो दो चार दिन पंद्रह दिन एक महीने अवेयरनेस क्रिएट करने से अवेयरनेस नहीं होता। मैं एक साल से Pharma Startups के ऊपर अवेयरनेस कर रहा हूँ, एक साल नहीं शायद डेढ़ साल हो गया Pharma Startup के ऊपर अवेयरनेस क्रिएट करता रहा, क्रिएट करता जा रहा हूँ, मतलब उसके बारे में वीडियोस बना रहा हूँ, लोगों का एजुकेट कर रहा हूँ। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, मेरे साथ बहुत सारे Pharma Startup धीरे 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 करके जुड़ते जा रहे हैं। अंडरस्टैंड। तो वो अचानक एक दिन के अंदर नहीं हुआ, उसके लिए मैंने सालों मेहनत किया, साल मतलब एक साल से खैर ऊपर ही गया, तब जाके मेरे पास बहुत सारे स्टार्टअप आए। ऐसा नहीं कि मैंने एक वीडियो डाला और मेरे साथ कोई स्टार्टअप जुड़ गया, ऐसा नहीं हुआ। तो ऐसे ही फ्रेंड आपको ये कंटिन्यूअस मेहनत करना पड़ेगा, बार बार अवेयरनेस वीडियोस बनाने पड़ेंगे, लोगों को समझाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा। तो सोशल मीडिया के थ्रू आपके लोकलाइज्ड जो कस्टमर होगा ना वो आपको मिल जाएगा। और आपके साथ में जब आप ये चीज़ें कर रहे होंगे तो आप हाईलाइट करते रहिए अपने Medical Store को, और यस वहां से आप मेडिसिन को सेल कर सकते हैं, अपने सेल को बूस्ट कर सकते हैं। दूसरा ये है फ्रेंड कि आपके पास मान लो कोई सर्जिकल का आइटम आता है या कोई बीपी मशीन से, देखिए सैनिटरी पैड की बात करें, बच्चों को डायपर की बात करें, तो ये सारी चीज़ें और बहुत सारे आइटम ऐसे हैं जो कि ना बहुत सस्ते होते हैं। अगर मैं जन औषधि केंद्र की बात करूँ या जेनरिक के अंदर बात करूँ तो इन सब चीज़ों को ना सोशल मीडिया पर क्रिएट करिए अवेयरनेस, सोशल मीडिया पर डालिए इनको, सोशल मीडिया के थ्रू लोगों को बताइए कि आपके पास ये सारी चीज़ें अवेलेबल है। मतलब स्पेशलाइज्ड थोड़ी महंगी वाली या फिर जो डेली यूज की चीज़ें हैं उसको सोशल मीडिया पे पुशअप करिए। जैसे जब मैंने दो तीन एग्जाम्पल आपको दिए, बीपी शुगर की machine, strip, diaper, sanitary pad, right, इस टाइप के और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। आप ज़्यादा बेटर जानते हैं, आपके पास Medical Store है, राइट, तो उन चीज़ों का अवेयरनेस आप क्रिएट करिए। इसके अलावा कुछ ऐसे ऐप्स आते हैं जिसके थ्रू ना आप अपने कस्टमर को रिमाइंडर सेंड कर सकते हैं फ्रेंड। जैसे कि मेडबुक की बात करूं, अंडरस्टैंड, मेडबुक एक ऐसा ऐप है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पे आप अपने कस्टमर का जो प्रिस्क्रिप्शन है उसको उसके अंदर फीड कर दिए तो जब उसकी मेडिसिन खत्म होने वाली होगी ना तो उसके पास ऑटोमेटिकली एक रिमाइंडर चला जाएगा। बस आपको एक बार ओके करना, ऐप आपसे पूछेगा इनको रिमाइंडर भेज दो, आप बोल दो ओके, जी हाँ। <laughs> तो वो रिमाइंडर ना ऑटोमेटिकली आपके पेशेंट के पास में चला जाता है। बहुत अच्छा ऐप है, हाँ, हालांकि मुझसे वो जुड़े हुए भी मेडबुक है, बहुत अच्छा ऐप उन्होंने क्रिएट किया हुआ। तो उसमें उसके बारे में भी वीडियोस अलग से किसी दिन बनाएंगे, तो मतलब आपके केमिस्ट को, केमिस्ट आपको कैसे ग्रो कर सकता है उसके ऊपर देखने को मिलेगा। लेकिन यस, मेडबुक का ऐप यूज करके ना वहां के थ्रू होता है, वहां के थ्रू अपने कस्टमर के अंदर आप अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हो। आप उनको पर्सनलाइज्ड विशेष भेज सकते हो, चाहे होली हो गई, दिवाली हो गई या डिफरेंट डिफरेंट नवरात्रि हो गई, कुछ भी आ रहा है तो उस कंडीशन के अंदर आप विशेष भेज सकते हो, पर्सनलाइज स्टिकर भेज सकते हो, पर्सनलाइज डिस्काउंट कूपन भेज सकते हो, पर्सनलाइज कंपैरिजन्स भेज सकते हो आप कि ये एथिकल में इतने का आ रहा है और हमारे यहाँ इतने का मिल जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया डायपर है, सैनिटरी पैड है, ये सारी चीज़ें पर्सनलाइज करके आप भेज सकते हो। तो सो बहुत सारे ऐप्स आते हैं जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। उन ऐप्स का हेल्प लेके कस्टमर का थोड़ा सा डेटा बैंक आपको बनाना। देखिए जैसे ऑनलाइन फार्मेसी में क्या होता है, ऑनलाइन फार्मेसी में वो लोग बहुत इफेक्टिव इसलिए वर्क कर पाते हैं क्योंकि उनके पास डेटा बैंक है। As a local medical store ना हम लोग डेटा बैंक नहीं बनाते हैं, डेटा मेंटेन नहीं करते हैं कस्टमर का। जिस दिन आप डेटा मेंटेन करने लग जाएंगे ना फ्रेंड, मैं बोलता हूँ एक हज़ार लोग हैं समझ लो, एक हज़ार लोगों का आपने कॉन्टैक्ट डिटेल, उनका नाम ये और उनका एड्रेस आपने अपने ऐप के अंदर या कहीं भी जगह स्टोर किया हो, एक हज़ार लोगों को आपने एक साथ मैसेज भेजा तो उसमें से पाँच परसेंट दस परसेंट भी कन्वर्जन हो जाता है, मैं बोलता हूँ दो परसेंट भी कन्वर्जन होता है तो भी चलो ट्वेंटी लोग तो आपके पास आए ना, पर डे पर डे ऐसे जोड़ डालो कि एक हज़ार लोगों को आपने भेजा जिसमें से twenty twenty percent sorry two percent conversion लेके चल रहा हूँ, तो टू परसेंट कन्वर्जन के रेशियो के हिसाब से ट्वेंटी लोग आपके पास ले आए, तो ट्वेंटी परसेंट अगर कस्टमर आपके पास में आया और सामान लेके गया तो आप उसका रेशियो, सेल्स का रेशियो देख सकते हो, राइट। तो छोटा मसले बूंद बूंद से सागर भर जाता है, घड़ा भर जाता है, तो ऐसी बात नहीं है। आप इसको प्रैक्टिस में लेके आइए, आपको इससे काफ़ी ज़्यादा इन ऐप से हेल्प मिलता है। बट ये थोड़ी प्रैक्टिस की चीज़ है, शुरू शुरू में बहुत ही बेकार सा लगेगा, आ, मन नहीं लगेगा, बट आफ्टर ए पीरियड जब आपको सेल्स मिलने लग जाएगा ना तो फिर आपको मज़ा आएगा। इसके अलावा जो नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड, उसमें है कि डेली यूजेज जो प्रोडक्ट हाउस होल्ड की जो रिक्वायरमेंट है उनको अपने रैक के जब आप Medical Store को सजा रहे होते हैं, प्रोडक्ट को रख रहे होते हैं, पोजिशनिंग कर रहे होते हैं, तो डेली यूजेज के चीज़ों, एक तो कई बार मैंने देखा है generic medical store के अंदर क्या होता है कि OTC कैटेगरी की वैरायटी हम पूरा नहीं कर पाते, उसके अंदर न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट की वैरायटी हम नहीं रखते, उसके अंदर हाउस होल्ड प्रोडक्ट की वैरायटी को हम नहीं रखते, इन सब चीज़ों को भूल जाते हैं, हम सर्जिकल की वैरायटी को नहीं रखते। ये उसी का पार्ट है। आप भी Medical Store ही हो, ऐसा नहीं है कि आप वो एथिकल वाले ही रखेंगे। हाँ, ऐसा हो सकता हो सकता है सर्जिकल के गुड्स, न्यूट्रास्यूटिकल आप सस्ते में ना बेच पाओ, ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो आपकी जो जिम्मेदारी है ना, वो देखो डेली जो मेडिसिन से बर्डन है वो कम करने का। इसका ये मतलब नहीं कि OTC मेडिसिन को आप नहीं बेचोगे। OTC मेडिसिन का जो मार्जिन है वो मार्जिन लेके आप बेचिए, पूरी फुल वैरायटी अपने पास में रखिए। पीडिया केयर की पूरी वैरायटी रखिए, गायने केयर की पूरी वैरायटी रखिए, पर्सनल केयर की पूरी वैरायटी रखिए, जिम जो जाने वाले लोग हैं उनकी पूरी वैरायटी अपने पास में रखिए। न्यूट्रास्यूटिकल जो दूध में न्यूट्री जैसे आता है ना, सेरेलैक आता है, न्यूट्री आता है, और बहुत सारे मिल्क में डाल के खाने वाली चीज़ें होती है न्यूट्रास्यूटिकल में, जो डेली हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। बहुत सारे प्रोटीन पाउडर आते हैं, उन सभी चीज़ों को अपने Medical Store के अंदर रखिए, उसके लिए सेपरेट रैक क्रिएट करिए, उसके लिए प्रॉपर डिस्प्ले क्रिएट करिए, और यस उसको उसके बारे में प्रॉपरली बात करिए आप कस्टमर के साथ में। ऐसा नहीं कि हम generic मेडिसिन सेल कर रहे हैं सिर्फ generic मेडिसिन को ही सस्ते में बेचेंगे, बाकी सारी चीज़ें नहीं बेचेंगे। Generic मेडिसिन के अंदर जनरली मैंने देखा ये चीज़ें लोग प्रैक्टिस नहीं करते। तो यस आप इन सब चीज़ों को अपने प्रैक्टिस में लेके आइए, Medical Store के ऊपर पूरी वैरायटी मेंटेन करिए ताकि आप थोड़ा थोड़ा से सभी से ले सके। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आप किसी डॉक्टर के साथ अटैच होकर कोलेबरेट होकर हेल्थ कैंप कर सकते हैं तो उससे भी रियलाइजेशन होगा, जो कम्युनिटी होगी, एक तो उनको फ्री में कुछ फ्री में सैंपल दे दीजिए, अदरवाइज आप जो थोड़ा खर्चा आएगा आपको पंपलेट बंटवा दीजिए लोगों को, थोड़ा सा जब Health Checkup Camp पे आएंगे सस्ती सस्ती मेडिसिन मिलेंगी तो उसमें आपको एडवांटेज मिलेगा। जैसे मैंने फर्स्ट पॉइंट बताया कि अपने Medical Store पर कोई डॉक्टर बैठा सकते हैं तो वहाँ से बहुत बड़ा एडवांटेज मिलेगा। प्लस आप कम्युनिटी हेल्थ कैंप अगर करते हैं एवरी मंथ, दो तारीख को, पाँच तारीख को, दस तारीख को, कभी पीडिया कर लिया, कभी गायनी कर लिया, कभी डायबिटीज़ कर लिया, कभी हाइपरटेंशन कर लिया, कभी स्ट्रेस मैनेजमेंट कर लिया, इस टाइप की चीज़ें करते हैं डॉक्टर के साथ कोलैबोरेट होकर। एक तो देखो डॉक्टर को बेनिफिट मिलता है कि उसको बहुत सारे पेशेंट मिल जाते हैं। दूसरा बेनिफिट ये मिलता है आपके पास प्रिस्क्रिप्शन आ जाता है। चलो आपके पास प्रिस्क्रिप्शन हो सकता है ज़्यादा ना आए, बहुत सारे लोगों को इसमें बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता, आपके Medical Store को तो लोग जान जाएंगे ना हाँ भाई यहाँ सस्ता वाला मेडिसिन मिलता है, तो चलो उसमें भी मैं बोलता हूँ दो से पाँच परसेंट का कन्वर्जन ले, रेट लेके चलते हैं। तो दो से पाँच परसेंट जो कन्वर्जन रेट है, जब बार बार उसको सस्ता मिलेगा ना उसको आदत पड़ जाएगी, और जब आदत पड़ जाएगी तो यस आपके स्टोर पे वो लेने आ जाएगा मेडिसिन। ठीक है, चलो ये पांच टिप्स थे मुझे जो आपको देना था generic pharmacy ग्रो करने के लिए। और कैसे किस टाइप की वीडियोज आप मुझसे चाहते हैं कमेंट करके बताओ, मैं उसके लिए वीडियो बनाने को रेडी हूँ, बस आप कमेंट करो, ठीक है। और ये वीडियो कैसा लगा आपको, आपको कौन सा वाला पॉइंट सबसे अच्छा लगा, अट्रैक्टिव लगा, आप मुझे कमेंट करके बताइए। अपनी प्रॉब्लम को मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करिए फ्रेंड। आई होप कि मैं उसके बारे में वीडियोस बनाऊंगा ताकि आपकी हेल्प हो सके और यस आपका प्यार मुझको मिल सके और हम लोग दोनों लोग ऐसे ही ग्रो करते रहें, राइट। चलो इस वीडियो चैनल के ऊपर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऑल नोटिफिकेशन को हिट कर दीजिए, और मैं आपसे मिलता हूं ऐसे किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में नेक्स्ट टाइम। बाय।